हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. मैं उस चैनल का होस्ट और आप सभी का दोस्त, और आप देख रहे हैं हमारा अपना यूट्यूब चैनल Data Tuition। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग class 12 का second poem asleep in the valley का डिस्कशन करने वाले हैं। दोस्तों पहले हम लोग पोएम के बारे में और पोएट के बारे में अच्छी तरीके से जानेंगे, फिर पोएम को लाइन बाय लाइन हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, आप PLEASE पोएम में लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि मैं आपको जितनी भी कुछ बताने वाला हूँ इस वीडियो में वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ इस टाइटल का हिंदी में क्या मतलब होता है। तो asleep in the valley का हिंदी में मतलब होता है घाटी में गहरे नींद में सो जाना। तो दोस्तों मैंने टाइटल का हिंदी बता दिया। अब चलिए मैं पोएट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करता हूँ, फिर पोएम को आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो पोएट का पूरा नाम है Jean Nicolas Arthur Rimbaud and he was born on twentieth October 1854 and he was died on 10 November 1891। दोस्तों इन्होंने अपने जीवन में उन्हीं 37 ईयर ही लाइफ स्पेंड किए हैं, क्योंकि बोन कैंसर होने के कारण इनकी बहुत कम उम्र में ही यानी 37 के एज में ही डेथ हो जाती है। दोस्तों ये फ्रांस के नेशनलिटी प्राप्त किए हुए थे, क्योंकि ये फ्रांस के नागरिक थे और इनकी लैंग्वेज फ्रेंच है। इन्होंने ये पोएम को फ्रेंच लैंग्वेज में लिखा था, जो कि इंग्लिश में ट्रांसलेट पॉल स्किमिड ने किया था। आप इसे नोट कर लीजिए। दोस्तों इन्होंने बहुत कम उम्र में ही पोएम लिखना स्टार्ट कर दिया था, अपने टीन एज में ही, यानी 15 टू 18 ईयर तक ये पोएम लिखा करते थे, जबकि टीन एज जो है वो 13 टू 19 तक रहता है, पर ये 15 टू 18 तक में पोएम अपना लिखते थे और 19 ईयर के हो जाने के बाद इन्होंने पोएम लिखना अचानक से छोड़ दिया था। इनके फादर एक इन्फेंट्री सोल्जर थे, यानी कि थल वाले सैनिक थे, और जब ये देखते थे अपने फादर को कि वो वॉर करते हैं, फाइट करते हैं, तो इन्हें बहुत ही अच्छा लगता था। जैसे कि हम भी मूवी देखते हैं तो हमें ये लगता है कि देखो ये फाइट कर रहे हैं, वॉर कर रहे हैं, तो कितनी अच्छी बात है, हमें भी शायद करने का मौका मिलता। तो इन्हें भी ऐसा ही लगता था, इन सभी चीज़ों से इन्हें बहुत ही ज़्यादा लगाव था। पर जब इन्होंने खुद सोल्जर ज्वाइन किया था, सैनिक बने थे खुद ये, तो इनको पता चला कि वॉर बहुत ही ज़्यादा ख़राब चीज़ है, जिसमें बहुत ही ज़्यादा लॉस होता है, बहुत जन की जान चली जाती है। तभी से इन्होंने एंटी वॉर पोएम लिखना स्टार्ट कर दिया था। और ये जो पोएम है ये भी एक एंटी वॉर पोएम है, और जिसके थ्रू ये बताना चाहते हैं कि ये जो वॉर है बिल्कुल भी अच्छी चीज़ नहीं है। दोस्तों जैसा कि हमने आगे पढ़ा था कि ये एक फ्रांस के नागरिक थे, इनकी लैंग्वेज फ्रेंच थी, तो इन्होंने पोएम को भी फ्रेंच लैंग्वेज में लिखा था। और इस पोएम का जो फ्रेंच में टाइटल है वो है ले डॉर्मियर ले वॉल, जो कि 1870 में लिखा गया था। तो दोस्तों अब चलिए बताता हूँ पोएम का कुछ इंपॉर्टेंट बातें। तो दोस्तों ये एक इटालियन सोनेट है। पहले मैं बताता हूँ सोनेट क्या होता है। तो सोनेट में जिस पोएम में 14 लाइन्स हो उसे सोनेट कहते हैं, ठीक है। इटालियन सोनेट क्या होता है दोस्तों, जिसमें ऑक्टेव और सेस्टेट में पोएम को डिवाइड किया हो। तो यहाँ पे भी ऑक्टेव और सेस्टेट में पोएम को डिवाइड किया है। फर्स्ट एट लाइन को ऑक्टेव बोलते हैं और लास्ट सिक्स लाइन्स को सेस्टेट बोलते हैं। दोस्तों इटालियन सोनेट का दूसरा नाम है पेटरकन सोनेट। तो दोस्तों हमने जान लिया ये एक इटालियन सोनेट है जिसमें ऑक्टेव और सेस्टेट से डिवाइड किया रहता है दो पार्ट्स में। दोस्तों और एक चीज़ जो है जानने की वो ये है कि ये थीम ऑफ द पोएम क्या है। तो इसमें तीन चीज़ आपको देखने को मिलेगी। पहला एप्रिसिएशन फॉर नेचर, दूसरा एक्सेप्टेंस ऑफ डेथ, तीसरा ब्रूटैलिटी ऑफ वार। यानी कि पहला क्या होगा थीम, इसमें दिखाया गया कि नेचर की तारीफ़ की गई है, उसकी प्रशंसा की गई है। दूसरा डेथ यानी एक्सेप्टेंस ऑफ डेथ, यानी कि जब मृत्यु आती है तो हमें उसे एक्सेप्ट करना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए। फिर यहाँ पे जो थर्ड थीम है वो है ब्रूटैलिटी ऑफ वार, यानी कि जो वॉर है वो बहुत ही ज़्यादा निर्दय होता है, उसमें कभी भी ये नहीं देखा जाता कि किसकी जान जा रही है, जो वॉर में रहेगा संभावना है उसकी डेथ होगी। तो दोस्तों हमने बहुत कुछ जानने की जो थी बातें वो जान लिया। अब चलिए पोएम को लाइन बाय लाइन एनालाइज करते हैं। A small green valley where a slow stream flows, एक छोटी हरी घाटी जहाँ पे एक धीमी धारा की नदी बहती है। दोस्तों घाटी को ग्रीन इसलिए बताया गया है क्योंकि उस घाटी में एक नदी बहती है जिसके कारण घाटी के जितने भी पेड़ पौधे हैं, घास है और झाड़ियाँ हैं वो सभी के सभी हरे हैं, इसलिए घाटी को हरी बताया जा रहा है। And leaves long strands of silver on the bright grass, और उस चमकते हुए घास में, क्योंकि वहाँ के जितने भी घास है वो सभी हरे हैं, तो वहाँ पे ऐसा लग रहा है वो नदी का बहता पानी कि मानो वो सिल्वर कलर का एक लंबा रिबन हो, क्योंकि जब सूर्य की रोशनी वैली पे पड़ता है और उस नदी के बहते पानी में पड़ता है तो बहता हुआ पानी चमकने लगता है सूर्य की रोशनी से और सिल्वर कलर का दिखाई देता है, जिससे वो एक लंबा सिल्वर कलर का रिबन प्रतीत होता है। From the mountain top stream the sun rays, और उस पहाड़ की चोटी के ऊपर जो सूर्य है और उससे जो उसकी रोशनी वैली पे आ रही है वो उस वैली को पूरा चमकदार बना दे रही है। They fill the hollow full of light. दोस्तों हॉलो यहाँ पे वैली को कहा गया है और इस लाइन में कहा जा रहा है कि जो सूर्य की रोशनी है उस पूरे वैली को सूर्य की रोशनी से जगमगा दे रही है और रोशनी से भर दे रही है, चाहे वो वैली के नदी हो या फिर वैली के पेड़ हो, पौधे हो, ग्रास हो। यहाँ पे हमने ब्राइट ग्रास पढ़ा ना तो वो भी सूर्य की रोशनी से चमक उठी, जैसे वो नदी सूर्य की रोशनी से चमक उठने के बाद सिल्वर कलर की दिखाई दे रही थी। तो दोस्तों ये स्टांजा कंप्लीट कर लिया हमने और आपने इस स्टांजा में देखा होगा कि कैसे आपके माइंड में एक सुंदर सा सीनरी चल रहा होगा जिसमें एक वैली है, ऊपर से सूर्य की रोशनी वैली में पड़ रही है और वैली में जितनी भी चीज़ें हैं उसे जगमगा दे रही है। तो दोस्तों अब चलिए हम लोग सेकेंड स्टांजा की ओर आगे बढ़ते हैं। अ सोल्जर, एक सैनिक, वेरी यंग, जो बहुत जवान है, लाइज ओपन माउथेड, जो कि अपने मुंह को हल्का सा खोलकर लेटा हुआ है। A pillow made of fern beneath his head, एक पिलो है जो कि फन का बना हुआ है और फन एक प्रकार का प्लांट होता है जो कि जस्ट उसके सिर के नीचे रखा हुआ है और पिलो का काम कर रहा है। Asleep stretch in the heavy undergrowth, वो बिल्कुल भी एकदम गहरे नींद से उस छोटे से वैली में फैलकर लेटा हुआ है। पेल इन his warm, वो सूर्य की रोशनी उस सैनिक पे पड़ रही थी जिससे उसका शरीर गर्म हो गया था और उसका चेहरा और शरीर पीला दिख रहा था। ग्रीन, उस हरे वैली में सन सोक्ड बेड, जो कि सूर्य की रोशनी को सोखा था और अपने वैली को गर्म कर लिया था, उसी गर्म वैली में वो सोल्जर आराम से फन का बना हुआ तकिया अपने सर के नीचे लगाकर लेटा हुआ था। दोस्तों पिलो का मतलब होता है तकिया, अस्लीप का मतलब होता है गहरी नींद में सोना, पेल का मतलब होता है येलो कलर, पर यहाँ पे जो पेल है वो सिग्निफाई कर रहा है सैडनेस को, जो कि हम लोगों को लास्ट स्टांजा में पता चलेगा। और सन सोक्ड का मतलब होता है सूर्य के रोशनी को एब्जॉर्ब करना। तो दोस्तों हमने सेकेंड स्टांजा भी कंप्लीट कर लिया, अब चलिए लास्ट स्टांजा की ओर आगे बढ़ते हैं। His feet among the flowers he sleeps, वो सोया हुआ था वो सैनिक और उसके पैर के चारों ओर फ्लावर्स खिले हुए थे। His smile, उसकी मुस्कान, is like an infant's gentle without guile, और उसकी जो मुस्कान थी वो बिल्कुल एक बच्चे की तरह थी जो कि बिल्कुल नादान है और जिसमें छल कपट जरा सा भी नहीं हो। तो देखिए दोस्तों हम लोग को अब इस स्टांजा में पता चला कि जो सेकंड स्टांजा में फर्स्ट लाइन में ओपन माउथेड था उस सोल्जर का, वो उसकी स्माइल थी। अह नेचर कीप हिम वार्म, और कहते हैं ओ नेचर, ओ प्राकृतिक, तुम उसे गर्म ही रखना, ही मे कैच कोल्ड, नहीं तो उन्हें सर्दी पकड़ लेगी। The humming insects don't disturb his rest, और वो जो ड्रोनिंग नॉइस करते हुए इंसेक्ट है वो उसकी रेस्ट को, उसके आराम को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं कर पा रहे हैं। ड्रोनिंग मीन्स क्या होता है दोस्तों? तो जैसे बीज की जो आवाज़ होती है ज़, तो उस आवाज़ को ड्रोनिंग कहा जाता है। तो कहा जा रहा है कि वो जो ड्रोनिंग इंसेक्ट है जो कि आवाज़ लगा रहे हैं फिर भी उसके आराम को डिस्टर्ब नहीं पहुंचा पा रहे हैं। ही स्लीप्स इन सनलाइट, वो सूर्य की रोशनी में खुले आसमान के नीचे सोया हुआ है। One hand on his breast, और उसका एक हाथ जो है उसके ब्रेस्ट यानी चेस्ट पे रखा हुआ है। एट पीस, और वो बहुत ही शांति से सोया है, उसमें बिल्कुल भी हलचल नहीं हो रही है।
In his side there are two red holes. और जिस साइड में अब वो अपने चेस्ट पर हाथ रखा हुआ था उसी साइड में दो रेड होल्स है, यानी कि उस सैनिक को दो गोली लगी है जिसके कारण वो वहाँ पे शहीद हो गया है। तो दोस्तों हमने क्या पढ़ा आगे में कि वैली का खूबसूरती को दर्शाया गया। फिर हम लोग को देखा सेकेंड स्टांजा में कि वो सोल्जर सोया हुआ है, पर उसमें ये हम लोगों को नहीं पता चला कि उसकी डेथ हो गई है। पर देखिए यहाँ पे हमने पेल पढ़ा और मैंने कहा कि वो सैडनेस को सिग्निफाई कर रहा है, और देखिए अचानक से लास्ट लाइन में हमें पता चलता है कि उस सोल्जर की वहाँ पे मौत हो गई है, जिस कारण से वो उस वैली में सोया हुआ है या फिर कह सकते हैं लेटा हुआ है। दोस्तों रेड होल्स मीन्स क्या? रेड इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जब उसे गोली लगी होगी तो वहाँ से खून बह रहा होगा उसका, इसीलिए रेड होल्स कहा गया है। तो दोस्तों अब आपको पता चला होगा कि कैसे ये एक एंटी वार पोयम है, क्योंकि इतनी खूबसूरत वैली को भी अब वो सोल्जर देखने के लिए जीवित नहीं है। इसीलिए जो पोएट है उनको लगता है कि वॉर जो है वो बहुत ख़राब चीज़ है, जिससे इंसान की लॉस ही होती है, उसे कोई भी वहाँ पे प्रॉफिट नहीं होता है। तो दोस्तों इसी के साथ हमने ये पोएम को कंप्लीट कर लिया। और अगर आपको हमारा समझाने का तरीका अच्छा लगा तो PLEASE वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कीजिए और उसे ऑल में सिलेक्ट कीजिए ताकि हमारी जितनी भी अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले आती रहे। दोस्तों अगर आपको इस पोएम से या फिर पिछले हमारे पास्ट की किसी भी वीडियो से कोई भी डाउट है, क्वेरी है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, हम उसका रिप्लाई आपको ज़रूर देंगे। और हाँ दोस्तों, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिन्हें इस वीडियो की ज़रूरत है। तो आज के लिए इसे इतना ही दोस्तों, फिर मिलता है आपसे अगले नेक्स्ट नई वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून, स्टडी हार्ड। JAI HIND, VANDE MATRAM.